हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ भोली और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। आज हम soyabin का कटलेट बनाने वाले हैं। soyabin में बहुत सारे प्रोटीन पाए जाते हैं, उसे बताने की ज़रूरत तो शायद मुझे नहीं है आप लोगों को, क्योंकि आप सबको पता है इसके फ़ायदे कितने सारे होते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिन्हें soyabin का चीवी सा टेस्ट पसंद नहीं आता सब्जी में। उसी को ध्यान में रखते हुए आज हम ये कटलेट बनाने वाले हैं। जिन्हें soyabin नहीं पसंद है वो इस तरीके से आप बनाएंगे तो उन्हें पसंद भी आएगा। और ये नाश्ते के रूप में भी बहुत टेस्टी बना था, तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करके देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe. सबसे पहले हमने एक कढ़ाई चढ़ाया है, उसमें पानी डाल दिया है। अब इसमें डेढ़ कप जितना ये soyabin का badi मैं डाल रही हूँ। कटोरी से नापेंगे तो ये बड़ी वाली कटोरी में एक कटोरी है। तो इसे अच्छे से उबाल आने तक हमें पकाना है। तो देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गई है। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और इसे अलग से निकाल लेंगे छान करके, और इसे एक ठंडे पानी के बर्तन में डाल देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो सके। अब हम इसे निकाल लेंगे निचोड़ करके। तो जितना आप निचोड़ सकते हैं उतना निचोड़ लीजिए, इसमें ज़्यादा पानी नहीं रहना चाहिए। अब यहाँ पर दो प्याज मैंने बारीक काट कर लिया है, चार हरी मिर्च है, अदरक का दो इंच अदरक का टुकड़ा है, थोड़े से लहसुन है। तो प्याज को छोड़कर बाकी सभी चीज़ों को हमें मिक्सी के जार में डाल करके इसका दरदरा सा पेस्ट बनाना है। इसी में हम soyabin की badi भी डाल देंगे। इसे बहुत ज़्यादा चिकना नहीं करना है, हमें दरदरा सा पीसना है। तो आप थोड़ा-थोड़ा मिक्सी रोक रोक करके पीस लीजिए अच्छे से। तो इसका दरदरा सा पेस्ट मैंने बना लिया है। अब यहाँ पर तीन चम्मच मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है। आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। और तीन चम्मच यहाँ पर मैंने बेसन डाला है। तो बेसन स्किप नहीं करना है, नहीं तो ये सॉफ्ट से बन जाएंगे। अब इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं या हरी मिर्च को और बढ़ा सकते हैं। आधा चम्मच से भी कम हल्दी का पाउडर है, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर है। बारीक कटा हुआ प्याज इसी में डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हाथ से इस तरह से आप मिक्स कर लीजिए। तो देखिए बहुत बहुत ही आसानी से ये बाइंड हो जाते हैं। बहुत ज़्यादा बेसन का भी यूज़ नहीं करना है और बहुत कम भी नहीं करना है। अगर हम कम कर देंगे इसमें तो ये बिखरने लगेगी तेल में जाते ही।
और अगर ज़्यादा कर देंगे तो उसी बेसन का ही टेस्ट आएगा। इसलिए आप ध्यान में रख कर के करिए, इसमें बहुत ज़्यादा पानी भी नहीं रखना है हमें। अगर बहुत ज़्यादा गीला गीला सा ये पेस्ट अगर बना तो इसमें बहुत ज़्यादा बेसन डालना पड़ जाएगा। अच्छे से आप इसे निचोड़ लीजिए, उसके बाद ही इसे पीसिए। अब हथेली में थोड़ा थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और इसका आप कोई भी शेप बना सकते हैं। तो मैं इसे ओवल शेप में और बड़े के शेप में, दोनों शेप से शेप में बना रही हूँ आज। तो ये देखिए मैंने सारे कटलेट इसी तरह से तैयार कर लिए हैं और इधर तेल भी हमने चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। तो चलिए अब इसे फ्राई कर लेते हैं। तो मीडियम गरम तेल पर हमें इसे फ्राई करना है। जैसे ही हम डालेंगे तुरंत टच मत करिए आप, नहीं तो ये टूटने लगेगी। तो हल्के हाथ से इसे छोटा सा कोई भी फोक लीजिए और धीरे धीरे से इसे पलटते जाइए। इसका हल, हल्का गोल्डन ब्राउन सा कलर आ गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इसी तरह से दूसरे बैच का भी मैं फ्राई कर लूँगी। तो देखिए बहुत ही स्वादिष्ट बन करके रेडी हो गई है हमारी soyabin की कटलेट। बहुत टेस्टी बनी थी सच में, तो आप लोग ज़रूर इसे ट्राई करके देखिए। बहुत ही क्रंची था ऊपर से और अंदर से सॉफ्ट था। तो जो soyabin की badi नहीं खाते ना, उनको जिनको भी सब्ज़ी पसंद नहीं आती वो इसे ज़रूर खाएंगे। तो आप बना करके देखिए इसे। और आपको ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।